Hello everyone, welcome to you in Prabhakar tutorial. So बच्चों, ये बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है और बहुत ही अच्छा दिन है हम सारे बच्चों के लिए जो क्लास टेंथ में हैं। जो क्लास टेंथ के लिए बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे चैप्टर्स जो हैं वो सिलेबस के वो रिड्यूस्ड किए गए हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ सब्जेक्ट साइंस की, क्योंकि मैंने मैथ का वीडियो पहले ही बना चुका हूँ। अगर आप लोग वो नहीं देखे हो तो फटाफट वहाँ देख लो और पत-, ये चीज़ देख लो कि कौन-कौन से चैप्टर्स हैं और कौन-कौन से चैप्टर नहीं हैं। तो साइंस की भी सेम बहुत सारे चैप्टर्स को जो है CBSE का अपडेट जो आया है वो चैप्टर्स को हटा दिए गए हैं, रिड्यूस्ड कर दिए गए हैं। तो हमें बहुत ही कम चैप्टर्स पढ़ने होंगे इस ईयर 2022-21। सो बच्चों चलो मैं लोग, हम लोग मिलकर देखते हैं CBSE का वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट पे कौन-कौन से चैप्टर्स हैं और कौन-कौन से हटा दिए गए हैं। तो सबसे पहले आप लोग Subscribe कर लो अगर Subscribe नहीं किए हो तो। So let's start the. So मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि, अ, मैं क्रोम ओपन कर रहा हूँ और ओपन करने के बाद ये देखिए, अ, अपडेट कर रखा है। यहाँ पे मैं ग्रुप एक में की बात कर रहा हूँ, रिवाइज साइंस सब्जेक्ट का क्लास टेन का। सो क्लास टेन के साइंस सिलेबस में क्या-क्या चेंजेस आए हैं, क्या-क्या रिडक्शन किया गया है, उसकी मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। सो यहाँ पे नाइन्थ एंड टेंथ बोथ दे रखे हैं। मैं पहले टेंथ का देख लूँ, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं नाइन्थ की सिलेबस की भी बात करूँगा। सो बच्चों देखो, यहाँ पे टेंथ सिलेबस की बात करूँ तो कोर्स स्ट्रक्चर जो है वो बिल्कुल सेम है, आ, नहीं नहीं सेम नहीं है, कुछ चेंजेस हैं। Chemical substance and nature and behaviour 26 marks का किया गया है। वर्ल्ड्स ऑफ लिविंग जो है वो 23 मार्क्स का किया गया है। नेचुरल फेनोमेना जो है वो 12 मार्क्स है। Effect of current 14 and natural resource जो है वो 5 मार्क्स का किया गया है। सो, देखिए यहाँ पे ज़्यादा हम लोग क्लियर पाएंगे कौन-कौन से चैप्टर्स निकाले गए हैं, कौन-कौन सा टॉपिक निकाला गया है, कौन-कौन सा टॉपिक्स अवेलेबल है। तो अगर मैं बात करूँ केमिकल सबस्टांस केमिस्ट्री की बात कर रहा हूँ तो फर्स्ट टॉपिक है केमिकल रिएक्शन। तो केमिकल रिएक्शन में केमिकल इक्वेशन है, बैलेंस्ड है, implications of a balanced chemical equation है, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन है। इट मीन्स यहाँ पे किसी तरीके का कोई बदलाव नहीं किया गया है, no change in chemical reaction. अब मैं चलता हूँ सेकंड टॉपिक पे। सेकंड टॉपिक है हमारा एसिड बेस एंड साल्ट। अगर मैं बात करूँ एसिड बेस एंड साल्ट का, सो यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है। जो टॉपिक्स एवरी ईयर होता है वो टॉपिक्स यहाँ पे भी है। अच्छा, अब बच्चों ध्यान देने वाली बात है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, बहुत ही बड़ा chapter metals and non metals. यहाँ पे चैप्टर्स को काफ़ी हद तक रिड्यूस किया गया है, काफ़ी चैप्टर्स टॉपिक को कम किया गया है। सो यहाँ पे properties of metals and non metals है, रिएक्टिविटी सीरीज है, formations and properties of ionic compound है। सो क्या नहीं है बच्चों, सो यहाँ पे आप, कॉरिजन नहीं है एंड इट्स, प्रिवेंशन नहीं है, कॉरिजन और इट्स प्रिवेंशन नाम का कहीं पे कोई टॉपिक नहीं। इट मीन्स यहाँ पे कोई टॉपिक नहीं है, उसके बारे में इस ईयर 2020 टू 21 हमें नहीं पढ़ना है। ओके, यहाँ पे एग्जाम में नहीं आने वाला है। और क्या नहीं है बच्चों, मेटलर्जिकल प्रोसेस भी इस टॉपिक पे नहीं है, कहीं पे ऐसा टॉपिक जो है वो मेंशन नहीं दे रखा है, इसका मतलब ये टॉपिक जो है इस बार नहीं आने वाला है। अब मैं चलता हूँ कार्बन कंपाउंड्स के पास। तो कार्बन कंपाउंड्स में भी कुछ रिडक्शन किए गए हैं। Properties of metals and non metals आए हैं, रिएक्टिविटी सीरीज है, formation of properties of ionic compounds है। यहाँ पे रिडक्शन किए गए हैं। Nomenclature, nomenclature, functional group, difference between saturated hydrocarbon और नॉन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स भी नहीं दे रखा है। केमिकल प्रॉपर्टीज नहीं है कार्बन कंपाउंड्स के। यहाँ पे ethanol, ethanoic acid and soap and detergent, ये सारे टॉपिक्स को जो है वो डिक्रीज हटा दिया गया है, रिडक्ट कर दिया गया है। कौन कौन सा टॉपिक मैंने बताया? नॉमेनक्लेचर, देखो आप लोग पूरे कार्बन कंपाउंड्स में कहीं पे नॉमेनक्लेचर नाम का कोई टॉपिक नहीं है। सो नॉमेनक्लेचर नहीं है, फंक्शनल ग्रुप नहीं है, काफ़ी हद तक टॉपिक जो है यहाँ पे हटाया गया है। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और नॉन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के बीच का difference, chemical properties of carbon compounds, ethanol, ethanoic acid, soap detergent, हमें बहुत सारी टॉपिक्स पढ़नी होती है, लेकिन यहाँ पे 70% टॉपिक, 70 नहीं आप 80% टॉपिक जो है वो रिडक्ट कर दिया गया है, हटा दिया गया है। अब मैं चलता हूँ अगले टॉपिक पे, अगला चैप्टर पे। सो नेक्स्ट चैप्टर है। सो ये बहुत ही बड़ी बात है बच्चों कि हम लोगों के लिए केमिस्ट्री का बहुत बड़ा टॉपिक, बहुत बड़ा चैप्टर कार्बन एंड कंपाउंड का बहुत सारे टॉपिक्स को डिक्रीज कर दिया गया है, सो चेंज किया गया है। अब मैं बात करता हूँ chapter number five, periodic classification of element. Periodic classification of element में need of classification, early attempt to the classification of elements, modern periodic table, ये सारे टॉपिक्स तो पहले भी थे और अब भी इट मीन्स यहाँ पे भी चेंजेस नहीं है। No change in periodic classification of element. जो चैप्टर्स पहले पढ़नी होती थी वो इस बार भी पढ़ना है। सो, बच्चों केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो केमिस्ट्री में बहुत ही बड़ा चैप्टर जो है वो Syllabus से जो है हटाया गया है, वो है कार्बन कंपाउंड्स का। तो कार्बन कंपाउंड्स में बहुत सारे टॉपिक्स जो है वो हटाए गए हैं। सो, अब मैं चलता हूँ बायो पे, the worlds of the living, world of living, life process. Life process की मैं बात करूं तो living being basic concept, nutrition, respiration, transportation, excretion in plants and animals. It means ये सारे टॉपिक्स तो पहले भी थे और अभी भी है। It means there is no changes in life process, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं किया गया है। अब मैं चलता हूँ रिप्रोडक्शन में। तो रिप्रोडक्शन की मैं बात करूँ तो रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, प्लांट्स और something, child bearings and women cells, सारे कुछ दे रखे हैं। इट मीन्स यहाँ पे भी चेंजेस नहीं है। अच्छा, हेरिडिटी की बात करूँ तो आप लोग देखो बच्चे, आ, हर साल आप बुक्स में भी देखोगे तो हेरिडिटी के साथ में इवोल्यूशन आता है, जो कि यहाँ पे नहीं दिया गया है। Heredity and evolution, evolution topic को बिल्कुल हटा दिया गया है। इट मीन्स आपको सिर्फ हेरिडिटी पढ़नी है और यहाँ से ही जो है वो क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में 2020 और 21 वाले एकेडमिक में। सो, यहाँ पे क्या चेंज किया गया है, इवोल्यूशन।
वैसे कॉन्सेप्ट ऑफ इवोल्यूशन जो है टॉपिक उसको हटा दिया गया है। फिर मैं बात करूँ नेचुरल फेनोमेनन की, तो नेचुरल फेनोमेनन कौन कौन से टॉपिक हटाए गए हैं। यहाँ पे आप देखो reflection of light, image form by spherical mirror, there is no changes in this reflection और लाइट चैप्टर। रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है, refraction of light by spherical lens, it mean सारे टॉपिक्स यहाँ पे हैं, कहीं पे कोई चेंजेस नहीं किया गया है। अब मैं आगे बात करूं, अच्छा बच्चों कुछ टॉपिक्स जो है human eye, human eye topic जो है यहाँ पे नहीं है। Scattering of light, dispersion of light जो है, इफेक्ट ऑफ विजन जो है, ये सारे चैप्टर्स को यहाँ से भी हटाए गए हैं। ओ माय गॉड, बहुत सारे टॉपिक्स जो है यहाँ से भी हटाए गए हैं और वो टॉपिक्स हो गए आपके scattering, effect of vision, human eye, और ये सारे चैप्टर्स जो है है ही नहीं, चैप्टर का नाम ही नहीं दे रखा है ह्यूमन आई। वाओ, तब तो ये चैप्टर जो है आप लोग को बहुत ज़्यादा, मतलब ये एक्सट्रीम जो चेंज किया गया है ये आप लोग को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। यहाँ पे तो ह्यूमन आई पढ़ना ही नहीं है। सो, मैं आगे चलता हूँ और ये है, अच्छा अब मैं आ जाऊँ तो इफेक्ट ऑफ करंट, फिजिक्स का ही पार्ट इफेक्ट ऑफ करंट पे। सो, यहाँ पे देखिए बच्चों इलेक्ट्रिक करंट है, potential difference, electric circuit, there is no changes, यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है। इफेक्ट ऑफ करंट में मैंने देखा है कोई चेंजेस यहाँ पे नहीं दे रखा है। अगर magnetic effect of electric current की बात करूँ तो बहुत बड़ा चेंजेस किया गया है magnetic effect of electric current में। क्या नहीं है बच्चों, ध्यान से देखो आप लोग, magnetic field, field lines, field due to current carrying conductor और समथिंग, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, लेकिन बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स जो हैं वो हटा दिए गए हैं। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिक जनरेटर नाम का टॉपिक आपको नहीं दिख रहा है, देखो बच्चों ध्यान से, इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है यहाँ पे नहीं दे रखा है। Direct current, DC and AC, alternate current का वो भी नहीं दे रखा है। वाओ, डीसी और एसी भी नहीं है, इट मींस डीसी और एसी भी इस ईयर नहीं पढ़ना है। अगर मैं बात करूं advantages of AC over DC का तो वो भी नहीं दे रखा है, मतलब एसी एंड डीसी का कोई टॉपिक नहीं है, वो भी नहीं पढ़ना है हमें इस ईयर। और डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक डिवाइसेस के बारे में भी पढ़ने होते थे, आप बुक्स में देखो वहां पे भी पढ़ने हैं। अगर आप लोग पढ़ लिए हो तो ये तो हम कह सकते हैं कि बैड लक, कोई बात नहीं, नॉलेज तो बहुत ज़रूरी है। सो एग्जाम के पहले नॉलेज नॉलेज होना चाहिए, लेकिन ये सारे टॉपिक यहाँ पे नहीं है। Electric generator, DC, direct current, alternating current, advantages of AC over DC, domestic electric device, ये सारे टॉपिक यहाँ से हटाए गए हैं। और बात करूं मैं नेचुरल रिसोर्स की, तो नेचुरल रिसोर्स में नेचुरल रिसोर्स में इकोसिस्टम है, environment problems, ozone depletion, waste production, production हाँ, and the this solution biodegradable, non biodegradable. तो यहाँ पे आप देखो बच्चों, सोर्स ऑफ एनर्जी नाम का तो कोई वर्ड ही नहीं है, इट मीन्स इस टर्म में सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं है। तो ये बहुत ही बड़ा खुशखबरी होगा आप लोग के लिए। सोर्स ऑफ एनर्जी टॉपिक जो था वो चीज़ें यहाँ से हटाई गई हैं। आवर एनवायरमेंट तो दे रखा है, लेकिन नेचुरल एनर्जी जो टॉपिक थी वो टॉपिक पूरा का पूरा टॉपिक ही हटा दिया गया है। Management of resource, natural resource भी नहीं है। इट मीन्स सिर्फ आपको यहाँ पे natural resource, it means our environment ही पढ़नी है, ecosystem, environmental problems and this all. तो बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स जो हैं वो साइंस में क्लियर मतलब इट मीन्स हटा दिया गया है और वो चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है। तो आप कह सकते हो बच्चों कि इस, आ, महामारी के दौरान गवर्नमेंट इट मीन्स CBSE हमें बहुत बड़ा रिलैक्स और रिलीफ दिया है, जिससे कि हम लोग बहुत सारे टॉपिक्स के लिए प्रिपरेशन अभी नहीं, पढ़ना तो ज़रूरी है बच्चों। मेरी सजेशन रहेगी कि आप लोग उस टॉपिक को भी पढ़ो, लेकिन एग्जाम टाइम में जब एग्जाम आएगा, आपका बोर्ड एग्जाम्स होंगे, तो वहाँ पे बहुत ही बड़ा ये रोल प्ले करेगा कि मुझे कम टॉपिक पढ़ना होगा और बहुत अच्छे अच्छे topics, it means important topics जो थे, जो प्रॉब्लम्स आते हैं जिनमें, वो सारे टॉपिक्स हटाए गए हैं। So very good luck for your exams, क्योंकि इतने सारे टॉपिक्स जो हैं यहाँ पे हटाए गए हैं। ठीक है, मैं क्लास नाइन्थ का वीडियो भी uh, इसके बाद जो है वो अपलोड करूंगा। सो ये पहले आप लोग क्लास टेन स्टैंडर्ड वाले देख लो। मैंने मैथ का वीडियो भी अपलोड कर चुका हूँ। मैथ का सिलेबस में क्या क्या रिडक्शन किया गया है वो चीज़ें मैंने अपलोड किया है, आप लोग देख लो वहाँ पे वीडियो जाके, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। So all the best students. So अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, और मैं नाइन्थ क्लास का भी अपलोड करने वाला हूँ। Good day.